जिलादिकारी विज़किनन आनंद ने सहजनवा ब्लॉक के ग्राम पंचैत भीमा पार में सोमवार को चौपाल लगाया है जिसके संबन में जिलादिकारी विज़किन आनंद ने बताया कि मुखी मंट्री के निर्देशन सार सभी गाउं में चौपाल का आयोजित किया जा रहा है जिसको देखते हुए सोमवार को मेरे द्वारा सहजनवा ब्लॉक के ग्राम पंचैत भीमापार में चौपाल लगाए गया इस तरह का चौपाल लगाता जिले के अलग अलग गाउं में आयोजित हो रहा है जिसमें गाउं के लोगों को अधिकारियों द्वारा चल रही शासन की कल्यान कारी योजनाओ की जानकारी दी गई है इसके साथी ग्राम पंचैत के विकास कारियों की भी समीक्षा की जा रही है जहां कहीं भी कारियों में लापरवाही पाई जा रही है वहां के संबंदित अधिकारी का उत्तरदायत और निर्धायत किया जा रहा है उन्होंने कहा चौपाल में विकास कारियों में थोड़ी कमी पाई गई है जिसको देखती वे सभी कारियों को जुलाई तक पूरा करने के लिए अधिकारियों को निर्देशित किया गया है इस संबंद में गुरकपुर ने उससे बात करते हुए जलाधिकारी विजय किरेन आनंद ने कहा जापकार धारक हैं यहां को कुछ जापकार धारक हैंगा नहीं जरहाद उटाएं जिनका जापकार बना है माने मुक्यमंद्री जी का निर्देश था कि ग्राम चापकारों का आयूजन होना है और सभी जलास्तरी अधिकारियों द्वारा मेरे अधिक्स्ता में आज बीमापर में चापाल लगाया गया रगातारी इस तरह की चापाले हम लोग कर रहे हैं सभी वरिष्ट अधिकारी गन, परजिला अधिकारी गन, मुक्यम्द्री अधिकासिकरण सभी गाउं में चापाल लगा के वहीं सारी योजनाओं की जानकारी देते हुए और आज गाओं में विकास समद्यद योजनाओं के बारे में काफी बातें संग्यान में आई जहां गती कमी थी जैसे गलिया बन रही थी नालिया बन रही हैं उन सभी में हम लोगों ने गती लाने के लिए तीन मेने का सब्सक्राइब दिया है जुलाई में पुना चौपाल लगेगी उस गाओं में और हंड़ेट परसंट कारेपूर्ण होने के लिए निर्दिशित किया गया